हाँ तो वही ट्रंप भाई साहब जो हैं वो दूसरी बार राष्ट्रपति बन चुके हैं अमेरिका के, और उनके अमेरिका में राष्ट्रपति बनने से मुझे लगता है जितने लोग अमेरिका में खुश नहीं हैं उससे भी कहीं ज़्यादा लोग भारत में दुखी हैं। अब भाई भारत में जनसंख्या इतनी है कि अगेंस्ट वाले लोगों की जनसंख्या भी कई सारे देशों की जनसंख्या से ज़्यादा हो जाती है। लेकिन इन सब चीज़ों के बीच में, इस पूरे फेर के बीच में एक जो चीज़ नोटिस करने में आई वो ये थी कि जो लोग भारत में मोदी को सपोर्ट करते हैं वो लोग ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं, और जो लोग मोदी को सपोर्ट नहीं करते हैं वो ट्रंप को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। मोटी मोटी अगर आप बात देखेंगे तो आपको यही चीज़ समझ में आएगी। और जिस तरीके के ट्वीट हमारे देश के जागरूक लिबरल्स कर रहे हैं उसको भी देखकर यही बात समझ में आ रही है कि भैया ये जो बात मैंने आपको मोदी के सपोर्ट और अगेंस्ट वाली बताई है वही सही बैठ रही है। मतलब ट्रंप के जीतने पर ये लोग इतने दुखी हो रहे हैं जैसे इन्होंने खुद एक बार फिर से राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनते हुए देखने के अपने सपने को तोड़ दिया है। अब देखिए, जितने दिल हैं उतनी बातें होंगी, जितनी जुबान है उतनी गालियां होंगी, लेकिन उन सब के बावजूद भी जिन लोगों का दुख इस समय व्यक्त हो रहा है एलॉन मस्क के एक्स के ऊपर, मतलब कि ट्विटर के ऊपर, उन बेचारों के पास तो अपना रोना रोने के लिए भी कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर कि वो ट्रंप के सपोर्ट के बाहर आ जाए। भाई एलॉन मस्क ने कैसा अंधा सपोर्ट किया है ट्रंप को, ये तो हमने देखा ही। और विडंबना देखिए कि जो लोग एलॉन मस्क की आलोचना करना चाहते हैं इस बात को लेकर, उनको भी एलॉन मस्क के ही प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। इसीलिए कहते हैं कि इस दुनिया में गरीबों के लिए कोई जगह नहीं है। खैर, यहां पर टाइम वेस्ट करने की तो कोई बात है नहीं, तो हम लोग सीधे चलते हैं ट्विटर के ऊपर जो ट्वीट्स आए हैं लोगों के, जिसमें कि उन्होंने अपने दुखों को व्यक्त करते हुए बताया है कि उनको कितनी पीड़ा हुई है, जिससे कि आपको उनकी पीड़ा को देखकर मजा आ सके और मुझे आपको बताते हुए थोड़ा अच्छा महसूस हो सके। सबसे पहले बात करें तो एक वीडियो सबसे ज़्यादा वायरल हो रहा है, ये इंडिया टुडे का वीडियो है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत ये हो गई है कि इस वीडियो में वैसे तो कोई गलत चीज़ नहीं है, लेकिन इस वीडियो में जिस महाशय ने वॉइस ओवर दिया है, उन महाशय ने नरेंद्र मोदी को कोट करते हुए जो वीडियो में ट्वीट पढ़ के सुनाया है, उस भाई साहब ने इतनी भी रिसर्च करने की जहमत नहीं समझी कि वो जो ट्वीट है वो नरेंद्र मोदी नाम के एक पैरोडी अकाउंट से आया है, और उन्होंने इस पूरे के पूरे पैरोडी अकाउंट के ट्वीट को ही वहां पर पढ़ मारा। मतलब नरेंद्र मोदी जी के सपोर्ट में क्यों लोगों को अंधभक्त कहा जाता है वो यहीं से पता चलता है कि ये भी नहीं देख पा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी के नाम के आगे वहां पर पैरोडी लिखा हुआ है। खैर क्या कर सकते हैं, अंधभक्त कहने का एक नया कारण मिल गया तो ठीक है। जैसे सामने वालों को चमचा कहा जाता है ना, चाटने से ही फुर्सत नहीं मिलती। हाँ, चाटने से याद आया, योगेंद्र यादव जी ने यहाँ पर एक बहुत ही गंभीर ट्वीट करते हुए कहा है कि अगर आप दुनिया के हाशिए पर बैठकर अमेरिकी चुनाव में झांकेंगे तो आप समझेंगे कि असली सवाल यह नहीं है कि अमेरिकी चुनाव में कौन जीतेगा, सवाल यह है कि अमेरिका का चुनाव इन विकल्पों तक क्यों सिमट गया, डोनाल्ड ट्रंप जैसा व्यक्ति दूसरी बार राष्ट्रपति बनने के करीब क्यों पहुंच गया।
अमेरिका के लोग उसको वोट देकर जिता रहे हैं। हमारे देश में जब वोटिंग होती है और भाजपा जीतती है तो यही लोग चिल्लाने लगते हैं कि भाई ईवीएम हैक हो गई। कांग्रेस जीतती है तो हालांकि ईवीएम में कोई गड़बड़ी नहीं होती है, लेकिन भाजपा जीतती है तो ईवीएम हैक हो जाती है। अब भाई अमेरिका में बैठे हुए लोग अमेरिका के ही एक आदमी को जो कि वहीं का है, वहीं का रहने वाला है, उसे वोट करके बाकायदा जिता रहे हैं, तो फिर उसमें ये सब इतने भारी भरकम शब्द कहने की आखिर जरूरत क्या है? लेकिन फिर अब दुकान जैसे मेरी इन वीडियोस को बनाने से चल रही है, वैसे ही इनकी दुकान भी तो ऐसी बातें करने से चल रही है, तो हम उनके बारे में भैया ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकते। योगेंद्र यादव जी बहुत बड़े चुनावी रणनीतिकार, रणनीतिकार नहीं, चुनावी एनालिस्ट हैं भैया। जब ये बता देते हैं ना कि भैया ये एग्जिट पोल आने वाला है, ठीक उसका उल्टा आता है। मतलब आप, आप समझ लीजिए कि अगली बार से आपको इनके चुनावी आंकड़ों को किस तरीके से आकलन करना है। इसके अलावा वीना जैन नाम की एक मोहतरमा है, इन्होंने लिखा है कि गुजरातीज ने ट्रंप की जीत में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। इन्होंने इतना एक्सटेंसिव इलीगल माइग्रेशन किया है यूएस में कि ट्रंप को इससे पहले ही एक बहुत बड़ा इशू मिल गया इलेक्शन के पहले। हेंस क्रेडिट जो है ट्रंप की विक्ट्री का वो बहुत ज़्यादा जाता है none other than Narendra Damodar Das Modi. मतलब अब पीड़ा आप समझ सकते हैं बाकी की भाई किसके दिल और दिमाग में कितनी पीड़ा होगी कि उसको ऐसी बात लिखने के लिए मजबूर होना पड़ा। अरफा खानम शेरवानी ने एक विश्लेषण का ट्वीट करते हुए अपनी बात कही। उन्होंने कहा डेमोक्रेसी खतरे में है, is Trump the American Modi. मतलब पहले हम लोग वहां के चीज़ों को यहां से कंपेयर किया करते थे, पर ये मोदी जी की जीत का ही नशा है कि अब मोदी जी को अमेरिका के लोगों से कंपेयर किया जाने लगा है। I discuss the similarities between Trump and Modi and the potential threats they possess to democracy in their governance. मतलब ओबामा दो बार जीत के आता है तो थ्रेट टू डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन कोई और व्यक्ति दो बार जीत कर आ रहा है तो वो थ्रेट टू डेमोक्रेसी हो जाता है। अब इसी को तो भाई मतलब हिपोक्रेसी के बारे में मतलब दूसरी चीज़ हम कह सकते हैं, कुछ भी अब आप जो बोल लो समझ लो। बहुत सारे लोगों ने इसको लेकर अपना रोना धोना किया, जरा एक एक करके समझते हैं। आ, प्रीति जी लिखती हैं कि in a strange way it's a tad poetic that it was Trump who came in the way of America getting its first women president. मतलब इनका कहना है कि ये तो बहुत ही पोएटिक सा हो गया कि ट्रंप जो है ये दूसरी बार बीच में आया है, एक महिला जो अमेरिका की राष्ट्रपति बन सकती थी उसके बीच में दूसरी बार ये आया है। और सबसे बड़ी बात, इन्होंने काफ़ी सारे एग्जाम मतलब जो आरोप लगे हुए हैं ट्रंप के ऊपर वो भी सब यहाँ पर लिखे हैं। और इसके आगे लिखते हैं यही तो है असली अमेरिकन ड्रीम, यहाँ पर हर कोई चीज़ पॉसिबल है। और इसी के आगे इन्होंने एक और लिखा है कि ये तो बिल्कुल उम्मीद थी कि अमेरिका एक ऐसे ही प्रेडेटर को ही अपने वोट देंगे। मतलब आप अब एक पूरे के पूरे देश की जनता के ऊपर सवालिया निशान उठा रहे हो कि भैया देखो तुमने ही तो ऐसे लोगों को वोट किया है। मतलब खुद के देश में इनकी धुल नहीं पा रही है और दूसरे देश के लोगों के ऊपर कमेंट कर रहे हैं। राजदीप सरदेसाई जी, भाई इनको तो मतलब मोदी जी को जीतते हुए देखकर हमने दुखी होते हुए कई बार देखा, पर अब ट्रंप भी। तो ये लिखते हैं कि आ, कानून की आंखों में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक कन्विक्टेड फेलो है In the eyes of America's complicated, अब अमेरिका का जो इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम है वो भी इनके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। अभी तक तो इनके लिए सिर्फ ईवीएम ही हैक हुआ करती थी, लेकिन अब अमेरिका का सिस्टम भी पूरा का पूरा इनके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है। इन्होंने लिखा है कि ये अब जीतने वाला है प्रेसिडेंट, एक बार फिर से बनने वाला है, तो ऑब्वियस सी बात है, दिक्कत की बात है। लेकिन जिस अमेरिका को आप इतना बड़ा, इतना महान देश बताते हो, अब आप उसी के इलेक्टोरल सिस्टम के ऊपर सवाल उठा रहे हो। मतलब बेसिक सी बात वही आ गई ना कि जहां पे आपकी मनमर्जी का नहीं होगा वहां पर सिस्टम ही खराब है। भाई रोने की भी हद होती है। अरफा जी का एक और ट्वीट है, looks like this is it, USA election 2024। पीड़ा समझ में आ सकती है, इन पांच शब्दों के पीछे जो दर्द है आपका वो साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। आ, कौशिक बसु जी इसके ऊपर लिखते हैं, ये दुनिया देख रही है कि यूएस में किस तरीके से एक कांटे की टक्कर का इलेक्शन चल रहा है, आ, और ये भी देख रही है कि आगे आने वाले समय में रोशनी होगी या अंधेरा होगा। भाई मेरे को आप एक बात बताओ, डोनाल्ड ट्रंप ने मैक्सिको की बाउंड्री के ऊपर दीवार खड़ी कराई, क्यों खड़ी कराई? जिससे कि मैक्सिको की तरफ से जो इलीगल लोग आ जाते हैं वो लोग ना आ सकें। तो इस दीवार से किसको फ़ायदा हुआ? अमेरिकन को फ़ायदा हुआ। लेकिन पूरी दुनिया में उसकी आलोचना हो रही है साहब, जैसे दुनिया वालों के घर में मैक्सिकन घुस रहे हो। अब भाई जिसको दिक्कत है, जैसे हमको पाकिस्तानियों के घुसने से दिक्कत है और ये तो असले बारूद के साथ में घुसते हैं, तो भाई जिसको दिक्कत है वही जानता है ना कि वो किस चीज़ को भोग रहा है। तुम यहाँ से बैठ के क्यों होते हो भैया, मतलब ज्ञानचंद बनने वाले। सुमंत रमन लिखते हैं कि more evidence today that people across countries don't really care much about honesty and decency as character traits in their politicians. इनका कहना है कि अब तो और सबूत हमारे पास आ चुके हैं कि दुनिया भर के लोग पॉलिटिशियंस में किसी भी प्रकार की अच्छी क्वालिटी को नहीं देखते हैं। ये आगे लिखते हैं कि जब तक पॉलिटिशियन उनके द्वारा कही गई चीज़ों को लेकर उनके वादों को पूरा करने की बातें करते रहते हैं, लोग कुछ भी नहीं देखते। And hate and othering to fetch votes big time, मतलब कि आप इसमें हेट ऐड करो और आपको वोट मिल जाएंगे। सही बात है भाई, kamala harris तो कोई हेट, आ, कोई हेट फैला ही नहीं रही थी। मतलब kamala harris ने चुनाव हारने के बाद कहा है कि आने वाले चार साल मुस्लिमों के लिए बहुत खतरनाक होने वाले हैं, तो ये हेट फैलाने का कोई तरीका नहीं है, है ना। वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि मैं वीज़ा के रूल्स स्ट्रिक्ट करूंगा जिससे कि लोग हमारे यहाँ के बाहर से नौकरी ना कर सकें। भाई ये हेट फैलाना है, वो अमेरिका के लोगों के रोजगार को बचाने की कोशिश कर रहा है और तुम यहाँ पर बैठकर कह रहे हो कि वो भैया गलत आदमी। समझ में नहीं आता भाई, चाहते क्या हो। श्रेया जी लिखती हैं कि आज मैंने इडियोक्रेसी, मतलब मैंने अभी इस साल की शुरुआत में इडियोक्रेसी देखी थी और आज बैठकर एक बार फिर से देखने वाली हूँ। वही हो गया ना, आपके मन में ना मोदी जी के लिए जीत की खुशी थी और ना ट्रंप के लिए जीत की खुशी है। जो मैंने आपको शुरुआत में लॉजिक बताया था कि मोदी के सपोर्टर, ट्रंप के सपोर्टर, बस वही गणित यहाँ पर चल रहा है पूरे में। और ये बहुत सरप्राइजिंग नहीं है, मैं एक्चुअली आपको बताऊं तो। राणा अयूब जी ने ट्वीट में लिखा है कि आ, आपको वार्न किया गया था, instead you choose to send Bill Clinton to rub salt on their wounds. अब यहाँ पे नीचे एक इन्होंने विंसन कनिंघम की एक बात लगाई है, आप उसको पढ़ के ज़रा समझिएगा तो आपको ये राणा अयूब का दर्द इस ट्वीट के पीछे का क्या है वो समझ में आएगा।
हंसल मेहता मूवी बनाने का काम छोड़कर ये भी ट्रंप की जीत हार के ऊपर बात करना शुरू कर दी। इन्होंने लिखा कि, अ, गेम ओवर फॉर हैरिस, और फिर इसके बाद लिखा डिलुंड, पता नहीं इसका मतलब क्या है, अ, गॉड ब्लेस अमेरिका। बेचारे बहुत दुखी हैं ये बेचारे, मतलब क्या मुझे अमेरिका जाने की जुगाड़ में थे क्या, ऐसा कुछ है अगर तो भाई बात अलग है, वरना इनके दुखी होने के कारण जो है वो समझ में वाकई में नहीं आते। Man Obama would have won this shit by now. Obama इनके जहन से नहीं निकल रहा। अच्छा, ओबामा भी, अ, kamala harris की ही पार्टी से थे, मैं वैसे आपको बता दूं अगर आपको नहीं पता है तो। और वीरदास वैसे भी टू इंडियन टू इंडियन करते हुए काफ़ी आगे निकल चुके हैं, तो अब बात वो टू इंडिया वाली शायद इनके लिए ज़्यादा ही अच्छी हो चुकी है। रवि नायर लिखते हैं, Bhakts are experiencing their June four orgasm on November five. अरे मैं तो ये सोच रहा हूं कि आप तो मैयत जैसा महसूस कर रहे होंगे जैसा आपको चार जून को महसूस हुआ था पाँच नवंबर को। पूरी पूरी मैयत ही आप तो एक्सपीरियंस कर रहे हैं भाई, क्या बताएं। हाँ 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 हाँ। मिनी नायर, मिनी नायर जी लिखती हैं कि USA is, one can say now still not ready for a women president and would prefer a motor mouth. अब kamala harris के बारे में देखिए, ऐसा है कि बोलने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ठीक है अब तो हार गई हैं तो बोल के भी क्या मतलब। <laughs> हारे हुए के जख्मों के ऊपर नमक नहीं रगड़ना चाहिए। अशोक कुमार जी लिखते हैं, kamala harris को गजा नरसंहार का भागीदार होने की सजा मिली है। इतिहास में बाइडेन को मासूम बच्चे और औरतों के हत्यारे के रूप में याद किया जाएगा। बात तो खैर एक हद तक सही कही है इन्होंने भाई, जिस तरीके से गाजा में जो भी कुछ हुआ है उसको लेकर तो इनको ही ठह-, जिम्मेदार ठहराया जाएगा। इसराइल तो कुछ कर नहीं रहा है, लेकिन इसराइल अपने लिए जो कर रहा है सही कर रहा है भाई, मैं तो यही कहूंगा। निखिल तनेजा लिखते हैं कि what a depressing world where Trump and Tate and Musk are the men that men look up to. अरे भाई यार, मतलब मेल मस्कुलिनिटी को आप पसंद नहीं करते हो तो आप बनो ना छुई मुई बन के, किसी को दिक्कत नहीं है। पर जो मेल मस्कुलिनिटी को पसंद करता है उसको आपको ऐसा बोलने की आखिर क्या ज़रूरत है। यही होता है जो जियो और जीनो दो वाली फिलोसफी थी ना, जो लोग उस चीज़ को वाकई में नहीं मानते हैं वो ऐसे ही करते हैं। हद हो गई भाई। और टेट अगर जिम्मेदार है, जिम्मेदार बोल रहा हूँ, अगर गुनहगार है तो भाई वो तो जेल के अंदर ही रहेगा ना यार, क्या बोलो। बॉलीवुड मेल्टडाउन भी देखने के लिए मिला। अम, आकांक्षा रंजन कपूर ने इसको लेकर लिखा है कि भाई hard pill to swallow, women right, rights loses, protecting our environment loses, empathy towards minority community loses, stopping gun violence loses, misogyny wins, hatred wins, racism wins, a man who brags about grabbing women by their genitals wins, but hey at least the stock market will be up for some time. हाँ भाई, बहुत टाइम से घाटे में जा रहे थे यार, ये तो मुझे भी लग रहा है, क्या बोलो।
साइमा ने बहुत ही भारी मन से लिखा है एलॉन मस्क विंस, और ये लिखने के लिए भी ये ट्विटर पे ही ऊपर आई। इससे बड़ी विडंबना क्या भाई, अपने रेडियो शो में बोल देती, जिनको सुनना होता वहाँ से भी सुन लेता, लेकिन इनको भी पता है कि भाई कितने ही लोग सुनते होंगे, मैं और क्या बताऊँ। ठीक है, ट्विटर की ज़रूरत इसलिए तो पड़ती है भाई लोगों को। आ, सागरिका जी लिखती हैं कि America still awaits its Indira Gandhi 2024 and still no women POTUS, congratulations to real Donald Trump. यार ठीक है, नहीं बन पा रही, नहीं बन पा रही यार, इसमें इतना परेशान होने वाली क्या बात है। संदीप जी लिखते हैं US all paper ballots counted, done and dusted almost immediately, so paper ballot surely works and super fast and EVMs are no panacea at all, but Rajiv Kumar नहीं मानेंगे। अब आप इसको डिकेट डिकोड कर लेना है ना, इसको समझाना मेरे को पसंद नहीं है बिल्कुल। एम के वेणु ने लिखा है कि those who say Indians only need to watch US elections as outsiders grossly underestimated the impact of proposed Trump import tariffs on India's economy, export and employment. Trump will be very disruptive for both US and world economy. Fasten your seat belts. ये बात वेणु जी ने वाकई में सही कही है कि ट्रंप के आने से कई लोग भारत में जैसे खुश भी हैं, ये लोग दुखी हैं, कई लोग खुश हैं। तो ट्रंप के आने से देखिए वीज़ा को लेकर, टैरिफ को लेकर, इंपोर्ट ड्यूटी को लेकर बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बदलाव आने की एक बात कही जा रही है और मुझे ऐसा लगता है वो होगी भी सही। तो आने वाले तीन चार साल भाई अमेरिका में बहुत कुछ होने वाला है, देखने मजा आएगा। देवाशीष बसु लिखते हैं ट्रंप का जो एजेंडा है जो कि अगर इंप्लीमेंट किया गया, वो लिखते हैं कि हाई टैरिफ कर दिए जाएं, डॉलर को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाए जिससे कि जो इमर्जिंग मार्केट है उनके लिए वो चीज़ एक खतरा बन जाए। आ, लेकिन जो इंडिया के जो पंटर हैं वो रिजॉइस कर रहे हैं कि भैया ट्रंप जीत गया। अ गुड एग्जाम्पल ऑफ बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। अब जहां पर देवाशीष बसु जी ने ये बात कही है बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, ये मुझे लगता है कई जगहों पर जो लड़ाई झगड़े चल रहे हैं उसको लेकर भारतीय जो रोना मचाते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं झंडे लेकर कि तुम एक को मारोगे हर घर से मुल्ला निकलेगा, वैसी जो बातें करते हैं, मेरे हिसाब से उसको भी बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाली कैटेगरी में ही डाला जाना चाहिए। आ, संदीप जी ने एक और ट्वीट किया है, ये लिखते हैं कि इलॉन मस्क ने ट्विटर को परचेज किया और उसकी कीमत वसूल हो चुकी है। आ, जो टॉरेंट्स हैं वो लाई कर रहे हैं, मिस इन्फॉर्मेशन है, नैरेटिव को फोर्स किया जा रहा है, आ, जो फैक्ट्स हैं उनको पेडल किया जा रहा है। Good luck America, dictators world wide rejoice कर रहे हैं, बिटकॉइन बिलीवर्स सेलिब्रेट कर रहे हैं, इलॉन फंड्स सावधान हो चुके हैं। I am the best, most historic, most talented ever is back. अब की बार ट्रंप सरकार। अपना अपने तरीके से बताने का तरीका होता है कि हमें दुख है ट्रंप के जीतने का। राणा जी ने लिखा है besides Netanyahu Elon Musk must be the happiest man tonight. हाँ भाई, इनका तो आना जरूरी था यार। मणिशंकर अय्यर जी जो मोदी जी को चाय बनाने की जगह देने वाले थे ना, ये वो हैं। इनका कहना है कि एक तो मुझे बहुत अफसोस होता है कि ऐसे चरित्र के आदमी को जिसका इतिहास में लिखा है कि वो वैश्याओं के पास जाता है और उनको पैसे देता है मुंह बंद करने के लिए, ऐसे जलील आदमी को लोगों ने प्रेसिडेंट चुना है। आप एक काम करो चाचा, जाओ वहाँ पे और जाके लोगों को बता दो ये बात, और मतलब बता देना उनको, है ना, कि आप इंडिया से हो, तो फिर वो भी आपको अपने हिसाब से बताएंगे। आकार पटेल ने लिखा है, what sort of place again chooses unhinged rat enabling डेमेजियो demi demi डीमा डिमागोगा नार्सिसिस्ट। पता नहीं क्या क्या लिखते हैं, इतनी इंग्लिश आती नहीं है ना भाई अपने को, और अपने को दुख नहीं है इस बात का, तो दुख है इनको भी बाकायदा। मतलब मेरा मुद्दा कहने का बस इतना है भाई, लोगों ने दरअसल जिस तरीके से बातें कही है ना, जैसे अर्पित शर्मा ने एक ट्वीट किया, नल्ले अंधभक्तों ट्रंप अमेरिका में जीता है, जीता है, जीत का तुम्हारा वीज़ा भी नहीं लगेगा। सोशल मीडिया पर ट्रंप ट्रंप करने से इंडिया में पेट्रोल के रेट कम नहीं होंगे, इंडिया में जॉब्स क्रिएट नहीं होंगी। हाँ भाई, ठीक वैसे ही जैसे वो फिलिस्तीन में जो चीज़ें चल रही ना, उसको लेकर यहाँ पे मार्च करने से कुछ नहीं होगा ना, वैसे ही होगा, सबको पता है ये बात। पर ठीक है, जब फिलिस्तीन के बारे में बोल सकते हैं तो फिर ट्रंप के बारे में भी बोल सकते हैं। भाई लोगों का क्या है ना, लोगों को तो बहुत मज़ा ही आता है, अब मज़े लेना है तो मज़े ले लो। खैर, आप लोगों की नज़र में अगर ऐसा कोई व्यक्ति है जिसने कोई ऐसी बात कही तो भाई आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।